नमस्कार, आप सभी स्टूडेंट्स का NVEA के एजुकेशनल पोर्टल पर हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, अभी हम इंग्लिश ग्रामर के foundational chapter part of speech के बारे में स्टडी कर रहे हैं और आज हम adjective सीरीज में एक नया टॉपिक स्टडी करने जा रहे हैं जिसका नाम है इंटेरोगेटिव adjective और इसे हिंदी में प्रश्नवाचक विशेषण कहा जाता है। And now we shall know the definition according to Hindi here. किसी भी हिंदी वाक्य में संज्ञा से जुड़े प्रश्न पूछने वाले शब्दों को प्रश्नवाचक विशेषण कहते हैं। देखिए, सबसे आसान डेफिनेशन है, कहीं भी आपको एक्स्ट्रा एक्सप्लेन करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि हमने हर बार हर चैप्टर में एक ही एफर्ट्स किया है कि चाहे ग्रामेटिकल चैप्टर हो, चाहे इंग्लिश स्पोकन का, चाहे उसकी हिंदी डेफिनेशन हो, चाहे इंग्लिश की डेफिनेशन, हम हर फॉर्मेट को इजीएस्ट फॉर्मेट में लाने का प्रयास करते हैं और आज भी हमने वही किया है। बस आपको इसे लाइटली समझना है। देखिए, चाहे किसी भी प्रकार की संज्ञा हो और संज्ञा से जुड़े प्रश्न पूछने हो और वो प्रश्न पूछने के लिए हम जिन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं उन्हें हम हिंदी में प्रश्नवाचक विशेषण कहते हैं। अब आप इसको इंग्लिश के अकॉर्डिंग देखिए, किसी भी नाउन से जुड़े या किसी भी नाउन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछने के लिए हम जिन अप्रोप्रिएट वर्ड को यूज करते हैं उन्हें इंग्लिश में इंटेरोगेटिव adjective कहा जाता है। अब आप कुछ एग्जांपल देखिए, जैसे what, whose and which. What का मतलब होता है क्या या किस, हुज का मतलब होता है किसका, किसके और किसकी, विच का मतलब होता है कौन सा, कौन से और कौन सी। देखिए बच्चों, आपके सामने करीबन 15 से ज्यादा, ठीक है ना, 15 से ज्यादा डब्ल्यू एच होते हैं, लेकिन हमने ओनली फॉर 3 का सिलेक्शन किया है। वो क्यों किया है, इस चीज का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि ओनली फॉर ये 3 ऐसे डब्ल्यू एच है जो नाउन के लिए और नाउन के साथ प्रयोग किए जाते हैं। आई मीन टू से ये नाउन के फीचर को क्वालिफाई करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। नाउन से जुड़ा कोई भी प्रश्न पूछना हो तो हम ओनली फॉर इन 3 ही डब्ल्यू एच का प्रयोग करते हैं। इस चीज का आपको हमेशा ध्यान रखना है क्योंकि ये तीनों नाउन के साथ कंफर्टेबल है, बाकी अदर किसी भी डब्ल्यू एच को हम यहाँ अप्रोप्रिएटली यूज नहीं कर सकते हैं। इस चीज का भी आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है। जब भी हम इंटेरोगेटिव adjective टॉपिक पढ़ेंगे उस टॉपिक में आपको हमेशा ध्यान रखना है कि अगर हमें किसी डब्ल्यू एच का सिलेक्शन करना है तो वहां ओनली फॉर what, whose और विच का ही सिलेक्शन करना है। ठीक है, अब आपके सामने हम कुछ एग्जाम्पल रखेंगे जिसके द्वारा ये टॉपिक अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाएगा। देखिए शुरुआत करते हैं। विच पेन इज योर, ठीक है, विच पेन कौन सा पेन है आपका, विच पेन कौन सा पेन है आपका। Whose notebook is this, किसकी नोटबुक है ये? किसकी नोटबुक है यह? What book do you want to read कौन सी किताब आप पढ़ना चाहते हैं? Which game do you like कौन सा गेम आप पसंद करते हैं? हुज गुड्स is this किसका सामान है यह? किसका सामान है यह? What thing कौन सी चीज़ आप बाज़ार से खरीदना चाहते हैं? आप देख सकते हैं, कौन सा पेन, कौन सी नोटबुक, कौन सी किताब, कौन सा गेम, किसका सामान, कौन सी वस्तु। ठीक है, हमने हर डब्ल्यू के आगे नाउन का प्रयोग किया है और वो भी अप्रोप्रिएट नाउन का प्रयोग किया है। जैसे विच के साथ पेन, हुज के साथ नोटबुक, what के साथ बुक, विच के साथ गेम, हुज के साथ गुड्स और वॉट के साथ थिंग्स। ठीक है ना, क्योंकि हमने आपको शुरू में बताया था कि जब भी हम इन तीन डब्ल्यू का प्रयोग करेंगे, इनके साथ हमेशा नाउन का प्रयोग तो 100 परसेंट होगा, क्योंकि ये नाउन के लिए ही यूज किए जाते हैं। तो हम पूछ रहे हैं कौन सा पेन, यानी कि कौन सी संज्ञा, यानी संज्ञा से रिलेटेड, संज्ञा से जुड़ा हुआ, नाउन से रिलेटेड, है ना, कौन सा पेन, कौन सी किताब, है ना। इसी तरह से हुज नोटबुक, किसकी नोटबुक, which game, कौन सा गेम। तो हम नाउन पे ज़ोर दे रहे हैं, नाउन से प्रश्न पूछ रहे हैं कि कौन सा पेन, अभी पेन नाउन हो गया, कौन सी किताब, किसकी किताब, कौन सा गेम, किसका सामान, ये सारी चीजें आप देख रहे हैं ना ध्यान से, हम नाउन से जुड़ा प्रश्न पूछ रहे हैं, इसीलिए हमने यहाँ पे विच, हुज और यहाँ पे व्हाट का प्रयोग किया है। और आपको ये तो 100% पता है कि हमने जब भी कोई भी नाउन पढ़ा, सॉरी हमने कोई भी adjective पढ़ा, वहाँ हमेशा उसके साथ नाउन को जरूर यूज किया है। क्यों? क्योंकि adjective only for noun के फीचर को क्वालिफाई, उसके नाउन के फीचर को क्वालिफाई करने के लिए ही यूज किया जाता है। इस चीज का आपको हमेशा ध्यान रखना है। इसीलिए हमने यहां पर भी नाउन से जुड़े प्रश्न पूछने के लिए, संज्ञा से संबंधित प्रश्न पूछने के लिए ओनली फॉर what, whose और विच का सिलेक्शन किया है। और ये तीनों इतने इजी फॉर्मेट में है या पर्टिकुलर फॉर्मेट में है कि इन तीनों का ही प्रयोग करके हम इंटेरोगेटिव adjective को यूज कर सकते हैं। और जब भी इंटेरोगेटिव adjective टॉपिक पढ़ा जाएगा, ओनली फॉर what और हुज और विच का ही प्रयोग किया जाएगा। इस चीज का आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है। तो उम्मीद करता हूं आज का चैप्टर आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.